Welcome students in Government School Lesson Kpk. आज हम 9th class की General Science में अपने सेकंड चैप्टर सेकंड टॉपिक को स्टार्ट करेंगे। हमारा आज का टॉपिक है plastic. Let we start our topic. The word plastic is derived from Greek word plastikos. लफ्ज़ plastic यूनानी ज़बान प्लास्टिकोस से निकला है, मीनिंग टू मोल्ड और फॉर्म, जिसका मतलब है मोल्ड यानी कि बनाना, और has become a part of our life. अब जिंद, हमारी ज़िंदगी के एक लाज़मी जुज़ू बन चुका है। And it is present all around us, और ये हमारे इर्द गिर्द हर जगह मौजूद है। डियर स्टूडेंट्स, आप अगर इस वक्त जहाँ बैठी हुई अपने रूम में, वहाँ भी अगर देखें आपको अपने इर्द गिर्द plastic की बनी हुई बहुत सी चीज़ें नज़र आएंगी। It formed much of the packaging of our daily use items like foods, drink, etcetera. हम अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में जो खाने पीने की चीज़ें इस्तेमाल करते हैं, पीने के लिए कोल्ड ड्रिंक्स इस्तेमाल करते हैं, तो हर चीज़ की जो पैकेजिंग है वो plastic के साथ की जाती है। Plastic is versatile, lightweight, flexible, moisture resistant, durable, strong and relatively inexpensive material. ये plastic की कुछ क्वालिटीज़ बताई गई हैं कि ये वर्सेटाइल है, एवरीवेयर हर जगह पाई जाती है, लाइट वेट, plastic की जो चीज़ें होती हैं उनका वज़न कम होता है, फ्लेक्सिबल, इनमें लचक पाई जाती है, मॉइस्चर रेजिस्टेंट, अगर plastic के बाउल में या कोई भी ऐसी चीज़ जो plastic की हम लें उसको मॉइस्चर में रखें, पानी में रखें तो वो ख़राब नहीं होती। जैसे कि अगर हम लोग लोहे की चीज़ को अगर नमी में रखते हैं तो उसको करंट, उसको जंग लग जाता है, लेकिन plastic की चीज़ के साथ ऐसा मसला नहीं होता। ड्यूरेबल, ये ज़्यादा लंबे अरसे तक चलती हैं plastic की चीज़ें अगर तरीके के साथ इस्तेमाल की जाएँ। स्ट्रॉन्ग, मजबूत होती हैं एंड रिलेटिवली इनएक्सपेंसिव मटीरियल, और बाकी काफ़ी सारे मटीरियल की चीज़ों की निस्बत plastic की चीज़ें सस्ती होती हैं। It can be clear और ओपेक। plastic के जो ऑब्जेक्ट्स हैं वो बाज़ क्लियर होते हैं और बाज़ धुंधले होते हैं, बिल्कुल शफाफ नहीं होते। Due to these wonderful and useful qualities plastic plays many important roles in life on earth. अपनी इन अजीबो गरीब और बेहतरीन खूबियों की वजह से plastic ज़मीन में ज़िंदगी में बहुत अहम किरदार अदा करती है। हाउएवर, ताहम widespread use of plastic is also causing unprecedented environmental problems and is causing serious health risk, especially for children. लेकिन इतने ज़्यादा ताहम इस्तेमाल के बाद plastic जो है वो हमारे माहौल में बहुत सी मसाइल भी पैदा करती है, जिनका ख़ास जो वो नतीजा है वो बच्चों की सेहत के लिए ख़तरा ख़तरात की सूरत में निकलता है।
Plastic की अगर केमिकल नेचर की बात करें तो हमारे पास प्लास्टिक दो तरह से पाया जाता है, नेचुरल वे में भी पाया जाता है और सिंथेटिक में भी। नेचुरल ये कि जो हमारे पास कुदरती ऑब्जेक्ट्स में पाया जाता है, जैसे कि एनिमल हॉर्न्स यानी कि जानवरों के सींगों में, एनिमल मिल्क जानवरों के दूध में, एंड प्लांट सेलुलोज यानी कि प्लांट में एक मटेरियल होता है जिसको सेलुलोज कहते हैं, उसमें भी प्लास्टिक पाया जाता है। इसके अलावा भी काफ़ी सारी चीज़ें हैं जिनमें नेचुरली प्लास्टिक पाया जाता है, लेकिन साइंटिस्ट ने लेबॉर्ट्रीज में एक्सपेरिमेंट्स करके सिंथेटिकली भी प्लास्टिक बना लिया है जिसे ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। प्लास्टिक के छोटे छोटे से पार्टिकल्स होते हैं जिनको मोनोमर कहते हैं। ये मोनोमर आपस में केमिकली रिएक्ट करके स्ट्रॉन्ग लिंकेज बना लेते हैं जिससे पॉलीमर बनता है, यानी कि बहुत बड़ा मालिक्यूल। ये देखें, मोनोमर ने आपस में केमिकल रिएक्ट करके आपस में लिंकेज कर ली है, बॉन्ड बना लिया है, तो ये अब एक पॉलीमर बन चुका है, यानी कि बहुत बड़ा मालिक्यूल। ये बड़े बड़े मालिक्यूल जब आपस में लिंक्ड होते हैं तो हमारे पास बहुत ह्यूज मालिक्यूल बन जाते हैं। तो ये हमारे पास प्लास्टिक का स्ट्रक्चर बन जाता है जिसे हम लोग मुख्तलिफ़ चीज़ें बनाते हैं। प्लास्टिक पहले लिक्विड फॉर्म में होता है, इसको मोल्ड करके मुख्तलिफ़ चीज़ें बनाई जाती हैं तो वो सॉलिड फॉर्म में आ जाता है। देखें हमारी बुक में लिखा हुआ है, chemically plastic refer to a synthetic high molecule weight chain molecule और पॉलीमर, यानी कि छोटे छोटे जो मोनोमर थे वो आपस में कंबाइन होते हैं तो हमारे पास बहुत हैवी वेट का मालिक्यूल जिसे पॉलीमर कहते हैं वो बन जाता है। That may have become combined with other ingredients to modify its physical properties. अब उस पॉलीमर में डिफरेंट इंग्रेडिएंट्स को मुख्तलिफ चीज़ों को शामिल किया जाता है, कलर शामिल किए जाएंगे, बाकी भी चीज़ें, ताकि प्लास्टिक की प्रॉपर्टीज़ को इंक्रीज़ किया जा सके। Most plastics are based on carbon और ऑर्गेनिक मटीरियल। ज़्यादातर प्लास्टिक में कार्बन बेसिक कंपोनेंट होता है। As plastics are heated to moderate temperature, the polymer chain are able to flow past each other. Plastic को ज़्यादातर मॉडरेट टेम्परेचर तक ही यानी कि दरमियानी टेम्परेचर तक ही गर्म किया जाता है। इस दौरान पॉलीमर चेन्स जो हैं वो एक दूसरे के साथ इधर उधर फ्लो कर सकती हैं, तो हमारे पास प्लास्टिक की डिसस्ट्रक्चरिंग नहीं होती, वो ठीक रहता है, डिकम्पोज नहीं होता। Because of the organic nature of the most plastics, they usually cannot withstand high temperature and begin to decompose at temperature around 392 Fahrenheit और 200 सेंटीग्रेड। अब कहते हैं कि अगर प्लास्टिक को हम लोग हाई टेम्परेचर दें, प्लास्टिक की चीज़ों को बहुत ज़्यादा हाई टेम्परेचर तक गर्म कर दें, तो पहले तो वो हार्ड होंगी, हार्ड होके स्टिल अगर टेम्परेचर इंक्रीज़ रखा जाए तो वो ब्रिटल हो जाती हैं, यानी कड़क हो जाती हैं, फिर वो टूट जाती हैं, डिकम्पोज हो जाती हैं, लेकिन वो मेल्ट होकर अपनी ओरिजिनल शक्ल में नहीं जाती। इस वजह से प्लास्टिक की चीज़ों को सिर्फ मॉडरेट टेम्परेचर तक ही गर्म करना चाहिए। अब ये नीचे पिक्चर में देख सकते हैं कि हमारे पास प्लास्टिक में हर तरह का ऑब्जेक्ट पाया जाता है जिसे हम अपनी डेली लाइफ में यूज़ करते हैं।
जी स्टूडेंट्स, जो हमने आज टॉपिक पढ़ा इसको एक दफ़ा रिकैप कर लेते हैं। आज का हमारा वर्ड plastic था। plastic का वर्ड ग्रीक वर्ड प्लास्टिकोस से निकला है, जिसके मतलब है मोल्ड या फॉर्म। हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी का एक लाजमी जुज़ू plastic है। plastic की चीज़ें हैं। plastic में बहुत सी क्वालिटीज़ पाई जाती हैं, जैसे कि ये वर्सेटाइल है, यानी कि हर जगह पाया जाता है। लाइट वेट वज़न में कम होता है, हल्का होता है, फ्लेक्सिबल, इसमें लचक पाई जाती है, मॉइस्चर रेजिस्टेंस, पानी के ये रेजिस्ट करता है, ड्यूरेबल, इसकी ज़्यादा अरसे तक चल सकता है, स्ट्रॉन्ग मजबूत और रिलेटिवली इनएक्सपेंसिव मटेरियल।